हेलो एवरीवन, आज के लेक्चर में हम डिस्कस करेंगे कि जब किसी कंडक्टर को magnetic field में रोटेट करते हैं उसमें emf इंड्यूस होती है। कैसे? जैसे हमने पिछले लेक्चर में क्या पढ़ा था कि सपोज ये magnetic field दी हुई है परपेंडिकुलर इनवर्ट्स, एक कंडक्टर है उसको हम इधर v velocity move कर रहे हैं और कंडक्टर की लेंथ है L, तो उसमें कितनी emf इंड्यूस होगी? EMF induced will be equal to B into L into V। ये पिछले लेक्चर में हमने ड्राइव किया था। और इस induced emf की डायरेक्शन कैसे देंगे? इस induced emf की डायरेक्शन देते हैं हम कैसे? फ्लेमिंग राइट हैंड रूल से हमें करंट की डायरेक्शन मिल जाती है, उससे हम emf की पोलैरिटी बता देते हैं, पोलैरिटी बता देते हैं। ठीक है, अब आज के लेक्चर में हमने क्या डिस्कस करना है? आज के लेक्चर में डिस्कस करना है, now सपोज ये magnetic field है, इसके अंदर एक कंडक्टर पड़ा है, उसकी लेंथ है L, और उस कंडक्टर को हम रोटेट करवा रहे हैं। क्या करवा रहे हैं? रोटेट करवा रहे हैं इस पॉइंट के अबाउट, पॉइंट O के अबाउट। तो जब ये रोटेट करेगा ये ऐसे सर्कुलर पाथ कवर करेगा, ऐसे इस सर्कुलर पाथ की रेडियस कितनी हो जाएगी? आर। तो अब देखना है कि क्या इसके केस में भी कोई emf इंड्यूस होगी या नहीं होगी, अगर होगी तो कितनी होगी। ठीक है, क्लियर। तो आज का टॉपिक है हमारा EMF induced in conductor when it is rotated in uniform magnetic field, और magnetic field की डायरेक्शन है that is perpendicular to the plane of rotation, जिस प्लेन में रोटेट कर रहा है उसके परपेंडिकुलर। और इस कंडक्टर को हम कैसे रोटेट कर रहे हैं? इस कंडक्टर को हम ऐसे रोटेट कर रहे हैं, करवा रहे हैं विद एंगुलर वेलोसिटी ओमेगा। तो यहाँ पे ओमेगा क्या है? Omega is the angular velocity of conductor, ठीक है, and L is the Length of conductor. L क्या है? Length of conductor. Now ऐसे रोटेट कर रहा है तो इस टाइम पे इस कंडक्टर की वेलोसिटी किस तरफ होगी? लीनियर वेलोसिटी। एंगुलर वेलोसिटी तो ऐसे रोटेट कर रहा है, लीनियर वेलोसिटी किस तरफ होगी इस टाइम पे? इस टाइम पे कंडक्टर ऐसे ऊपर की तरफ रोटेट करेगा और ऐसे जाएगा। अब थोड़ा सा प्लस वन का इंट्रोडक्शन करते हैं। प्लस वन में तुमने पढ़ा था लीनियर मोशन और चैप्टर था तुम्हारा रोटेशनल मोशन। वहां तुमने क्या पढ़ा था कि सपोज ये कंडक्टर ही बनाया मैंने, ये कंडक्टर है और ये इस पॉइंट के अबाउट क्या कर रहा है? रोटेट कर रहा है। कितनी एंगुलर वेलोसिटी से? ओमेगा। तो अब ये एंगुलर वेलोसिटी ओमेगा से रिवॉल्व कर रहा है, तो इस पे कोई भी एलिमेंट ले लो। अब देखो इस पे मैं जितने मर्जी पार्ट्स कर सकता हूँ, तो कोई भी पार्ट ले लो, सबकी एंगुलर वेलोसिटी क्या होगी? सेम होगी। Now angular velocity of each part of the rod is same, या each element of the rod is same. क्यों? सपोज ये टी टाइम में रेवोल्यूशन पूरा कर रहा है, तो ओमेगा का फॉर्मूला क्या होगा? Two pi by T, where T is the time period. तो कोई भी एलिमेंट ले लो, वो टी टाइम में ही अपना चक्कर पूरा करेगा। कि जब रोड पूरा चक्कर लगा के यहाँ आ गई तो सारे के सारे एलिमेंट क्या कर गए, उसी टाइम में रिवॉल्व कर रहे हैं, तो सबकी लीनियर वेलोसिटी क्या और सबकी एंगुलर वेलोसिटी क्या होगी? सेम। तो ये ध्यान रखना कि angular velocity of each part is same. Now what about linear velocity? अब देखो जब इस एलिमेंट की बात करते हैं तो लीनियर, इसको इतना सर्कल कवर करना है, इस एलिमेंट की बात करें तो इसको बड़ा सर्कल पाथ कवर करना है, और जो एलिमेंट सबसे दूर है उसको सबसे बड़ा सर्कुलर पाथ कवर करना है। तो जिसकी इस यहाँ पे कोई पार्टिकल होगा उसको कितना बड़ा पाथ कवर करना है? इतना, और टाइम सेम में वापस आना है यहाँ पे जिस टाइम पूरी रोड आएगी। तो डिस्टेंस क्या कवर करना है? ज़्यादा। अब डिस्टेंस ज़्यादा कवर करना है तो जो एलिमेंट सबसे ज़्यादा डिस्टेंस पे होगा उसकी वेलोसिटी सबसे ज़्यादा होगी। इसका मतलब linear velocity of each part of the rod will be different. समझ आया क्यों डिफरेंट है? और ये तुम रिलेशन से भी निकाल सकते हो। Relation between, uh, linear velocity and angular velocity पढ़ा है तुमने प्लस वन में, v is equal to R omega. तुमने वहां पढ़ा ओमेगा क्रॉस आर, यहाँ आर ओमेगा, थीटा 90 हो जाएगा तो साइन 91, तो v is equal to R omega. Now omega is the angular velocity R is the perpendicular distance from the axis of rotation. Axis rotation कौन सी है? ये, ये वाली एक्सिस, इस पॉइंट से जो एक्सिस पास करेगी that is axis of rotation, क्योंकि इसी के अबाउट रोटेट कर रहा है ना ये। तो देखो सेंटर से जैसे ही दूर जाते जाएँगे हर एलिमेंट के लिए, मतलब जितना डिस्टेंस पे जाएँगे उतनी लीनियर वेलोसिटी क्या होती जाएगी, ज़्यादा होती जाएगी। और सबसे ज़्यादा किसकी होगी, जो एक्सट्रीम एंड पे होगा, और सबसे कम जो यहाँ पे होगा, जो, जो बिल्कुल सेंटर पे उसकी लीनियर वेलोसिटी कितनी होगी, जीरो। तो यहाँ पे मतलब हर पार्ट की लीनियर वेलोसिटी क्या होगी, डिफरेंट, बट एंगुलर वेलोसिटी क्या होगी, सेम। तो इस पॉइंट का ध्यान रखना कि angular velocity of each part of rod is same, but linear velocity क्या है, डिफरेंट। लीनियर वेलोसिटी सबसे ज़्यादा किसकी है, जो सबसे दूर वाले पॉइंट पे है, सबसे फार एंड पे है सेंटर से, और सबसे कम जो सेंटर पे है उसकी जीरो है। अब देखो हमने पिछले लेक्चर में क्या पढ़ा था कि सपोज ये magnetic field है, इसमें कोई कंडक्टर मूव कर रहा है v वेलोसिटी का, L लेंथ का, तो हमने EMF induced का फॉर्मूला क्या पढ़ा था, बी एल वी। अब इसमें तो अलग-अलग एलिमेंट की, कि अगर मैं यहाँ एलिमेंट लूँ उसकी वेलोसिटी अलग है, थोड़ी दूर पे एलिमेंट लूँ उसकी वेलोसिटी अलग है, तो हर एलिमेंट की वेलोसिटी क्या है, अलग। अब अगर हर एलिमेंट की वेलोसिटी अलग है तो हर एक एलिमेंट में जो EMF इंड्यूस होगी वो भी क्या होगी, अलग अलग होगी। अब क्वेश्चन आता है इसमें क्या फॉर्मूला लगाया EMF इंड्यूस का, तो इसमें मैं ये जो बी एल वी फॉर्मूला है पूरी रोड के लिए अप्लाई कर ही नहीं सकता। क्यों नहीं कर सकते? बिकॉज पूरे रोड पे हर एक एलिमेंट की वेलोसिटी क्या है, लीनियर वेलोसिटी क्या है, अलग अलग है। तो क्वेश्चन आता है कैसे करेंगे, तो इस क्वेश्चन हम कैसे करेंगे, हमने एक छोटा सा एलिमेंट ले लेंगे जिसकी विड्थ होगी डी एक्स और इसका यहाँ से डिस्टेंस कितना होगा एक्स, और इस छोटे से एलिमेंट की वेलोसिटी लेट वी। तो हमने क्या किया, consider a small element of rod of length dx at a distance x from the center। ठीक है, कि एक dx एलिमेंट लिया, सेंटर से x डिस्टेंस पे है, and let v be the linear velocity of the element। कि उसकी लीनियर वेलोसिटी कितनी होगी, v होगी। क्लियर हुआ, समझ आ गया? तो इसको नोट करो, मैं इसको रब करूंगा अब।
अब इस छोटे से एलिमेंट में निकालते हैं emf कितनी इंड्यूस हुई। तो EMF induced in small element जो हमने लिया था of length, of length dx, तो स्मॉल emf लेते हैं, that is DE। Now formula क्या होता है emf induced का? B into L into V। L was the length of conductor, इसकी लेंथ कितनी ली हमने? dx। तो B into में dx और इसकी वेलोसिटी कितनी ली हमने? V। नाउ एक रिलेशन पढ़ा तुमने, relation between linear velocity and angular velocity, that is V is equal to R omega, where R was the perpendicular distance from the axis of rotation. अब इस एलिमेंट का देखो एक्सिस रोटेशन डिस्टेंस कितना है, x है, तो v का फॉर्मूला क्या लिखूंगा मैं? V will be written as omega x, ठीक है, r omega था, ओमेगा x, तो dE will be equal to B omega x into में dx। अब अगर इसमें मैं कोई मर्जी एलिमेंट ले लूँ, देखो हर एलिमेंट में EMF की वैल्यू तो अलग होगी, क्योंकि जिधर जिधर जिस जैसे हम सेंटर से इस तरह मूव करेंगे तो हर एलिमेंट की वेलोसिटी क्या हो रही है, बढ़ रही है, तो EMF की वैल्यू भी क्या हो जाएगी, बढ़ती जाएगी। तो मतलब हर छोटे एलिमेंट पे EMF की वैल्यू क्या है, डिफरेंट, बट सब वेलोसिटी सेम है ना। तो फ्लेमिंग राइट हैंड रूल से करंट की डायरेक्शन निकालो। देखो magnetic field अंदर की तरफ था, मोशन ऊपर की तरफ, हर एलिमेंट इस डायरेक्शन में करंट भेजना चाह रहा है। अब याद है हमने एक टॉपिक पढ़ा था क्या, सेल्स इन सीरीज, कि अगर हमने सपोज एक सेल लिया है, एक नेटवर्क लिया है, थर्ड चैप्टर में पढ़ा था हमने ये, उसमें बड़े सारे सेल लगे हुए हैं, इसकी EMF E वन, इसकी ई टू, इसकी E three, E four, E five up to E N, और सारे एक डायरेक्शन में करंट भेजना चाह रहे हो, तो इसकी जगह मैं एक इक्विवेलेंट सेल लगा देता हूँ और उसकी ई इक्विवेलेंट किसके बराबर आती है, that is E one plus E two up to E N, कि सबको क्या कर देते हैं, ऐड कर देते हैं। अब ये सब भी क्या चाह रहे हैं, ये सब भी एक ही डायरेक्शन में करंट भेजना चाह रहे हैं, सारे जितने भी एलिमेंट्स बनेंगे इसके ऊपर, तो सबकी EMF क्या हो जाएगी, ऐड। अब ये dx पार्ट क्या है, बहुत छोटा, तो कितनी बार ऐड करना पड़ेगा, इनफाइनाइट बार। इनफाइनाइट बार ऐड करने के लिए क्या करते हैं हम, इंटीग्रेशन। तो EMF induced in rod will be equal to E will be integration of dE। समझ आ गया इंटीग्रेशन क्यों किया, क्योंकि सब एलिमेंट सबकी वजह से EMF क्या हो रही है, एडअप हो रही है, जैसे हमने सीरीज कॉम्बिनेशन पढ़ा था। तो E will be equal to integration of dE की वैल्यू पुट करो, B omega x dx, limit from 0 to L, कि 0 से लेकर लेंथ ऑफ कंडक्टर तक। नाउ B तो चेंज नहीं हो रहा, B कांस्टेंट है, बाहर निकालो, ओमेगा भी कांस्टेंट है, यूनिफॉर्म वेलोसिटी मैंने बताया था, अंदर क्या बचा, x dx। तो EMF will be equal to B into omega एक्स की इंटीग्रेशन कर दो एक्स का, that is x square by two and zero to zero to L. तो E will be equal to B omega and यहाँ पे क्या आ जाएगा एल स्क्वायर बाय टू। तो E M F will be equal to half B omega L square. तो this will be the formula for induced EMF when a conductor of length L is rotated in the magnetic field such that कि जो magnetic field है वो प्लेन ऑफ रोटेशन के क्या है, परपेंडिकुलर है। क्लियर, समझ आ गया? तो इसको नोट करो, फिर आगे डिस्कशन करते हैं। नाउ अब इसमें EMF का फॉर्मूला क्या आ गया? EMF का फॉर्मूला आया half B omega L square, where B is the magnetic field, omega is the angular velocity, L is the length of rod. अब बच्चे मिस्टेक क्या करते हैं, वो लिख देते हैं लीनियर मोशन में फॉर्मूला बी एल वी और यहाँ पे वी को पुट कर देते हैं एल ओमेगा, तो फॉर्मूला आता है बी एल स्क्वायर ओमेगा। तो ये हाफ वाला फैक्टर भूल जाते हैं। अब ये फॉर्मूला क्यों वैलिड नहीं है? क्योंकि हर पार्ट की लीनियर वेलोसिटी सेम नहीं है। यहाँ पे वेलोसिटी कितनी है, जीरो, यहाँ वेलोसिटी कितनी है सपोज वी मैक्सिमम कितनी, एल ओमेगा। तो हर पार्ट की वेलोसिटी सेम नहीं है, तो हम इस फॉर्मूला को अप्लाई नहीं कर सकते। तो ये ध्यान रखना है, ऐसे फॉर्मूला मत अप्लाई करना। Formula is half B omega L square. Clear? अब अगर हमें दियो सपोज गिवन है कि frequency of rotation, frequency of rotation दी है या फ्रीक्वेंसी ऑफ रेवोल्यूशन दी हुई है इसकी न्यू, तो इसको कन्वर्ट कर लो फॉर्मूले को। ना ओमेगा का फॉर्मूला तुमने पढ़ा हुआ है फ्रीक्वेंसी के टर्म में, that is two pi nu into में एल स्क्वायर, तो टू से टू कैंसिल, तो that will be B nu into pi L square. तो this will be the formula in term of frequency. Now pi L square क्या इस सर्कल का एरिया होगा, तो E M F will be equal to B into nu into A. एक फॉर्मूला ये भी बन रहा है, where A is the area swept by the rod in one complete revolution, कि एक कंप्लीट रेवोल्यूशन में रोड इतना एरिया स्वेप्ट करती है। ठीक है, सही फॉर्मूला आ गया। अब बात आती है पोलैरिटी ऑफ EMF या डायरेक्शन ऑफ EMF बोलो। ठीक है, यहाँ मैं फ्लेमिंग राइट हैंड रूल लगा सकता हूँ। करंट किस तरफ जा रहा था, इस तरफ, मतलब इलेक्ट्रॉन्स किस तरफ जाएंगे, इसके अपोजिट डायरेक्शन में। मतलब ये सपोज एंड पी है तो यहाँ पे नेगेटिव चार्ज इकट्ठा होना शुरू हो जाएगा और यहाँ पे पॉजिटिव। तो जो एंड ए है, end A will become positive And end B, oh sorry, end O, O था वहाँ पे, O will become positive and P and P will become negative. Clear, समझ आ गया। अब कई बार आ रहा है कि इस रोड की रेजिस्टेंस आर है, या इस रोड को एक सर्किट से कनेक्ट किया, क्लोज सर्किट से, उस सर्किट की रेजिस्टेंस है आर, ठीक है। तो इसकी वजह से क्या फ्लो होगा, करंट। तो करंट निकालो कितना है, तो करंट का formula that will be I by R, तो that will be B L square omega upon में टू आर। सीबीएसई क्वेश्चन है, ठीक है। फिर बोलता है निकालो हीट डिसिपेटेड या पावर डिसिपेटेड। एक सर्किट से कनेक्ट किया और सर्किट की टोटल रेजिस्टेंस कितनी है, आर। तो पावर डिसिपेटेड का फॉर्मूला क्या हो जाएगा, आई स्क्वायर आर। तो पुट कर दो value, B L square omega upon में टू आर का स्क्वायर इंटू में आर। तो क्या आएगा ये देखो, B square L four omega square upon में फोर आर स्क्वायर से आर स्क्वायर कैंसिल, तो फोर आर। तो this will be the formula for power dissipated. और बोले कितनी पावर चाहिए, तो हमने पढ़ा था कंजर्वेशन एनर्जी की जितनी पावर डिसिपेट हो रही है उतनी पावर हमें सप्लाई करनी पड़ेगी। तो this is the formula, also the formula for power supplied और पावर रिक्वायर्ड। क्लियर, ठीक है, नोट कर लो इसको। अब एक पॉइंट न्यूमेरिकल के लिए देख लो, इंपॉर्टेंट पॉइंट है न्यूमेरिकल के लिए। क्वेश्चन क्या आता है कि एक व्हील है, उसकी रेडियस आर है, ठीक है, और बोल देगा उसमें सपोज टेन स्पोक्स गिवन है, टेन स्पोक्स, ठीक है। स्पोक्स का मतलब होता है ना जो ताड़ियाँ होती है साइकिल के टायर में रिम में, दैट इज स्पोक। तो सपोज उसने बोल दिया कि दस या सपोज बारह कर लें, ठीक है, ये एक स्पोक, ये दूसरा स्पोक, तो अभी ये हो गए हमारे, ठीक है, सपोज हमने स्पोक्स बना लिए, ठीक है, हर एक की रेडियस कितनी है, आर, और बोला इसको ऐसे magnetic field में रख दिया। देखना जो बच्चे गलतियां करते हैं, ठीक है। अब ये व्हील रोटेट कर रहा है, ठीक है, अब व्हील रोटेट कर रहा है तो हर एक स्पोक रोटेट कर रहा होगा, तो एक एंड क्या हो जाएगा नेगेटिव, एक एंड क्या हो जाएगा पॉजिटिव, जो हमने पढ़ा था अभी कि ये नेगेटिव हो जाएगा और जो आउटर एंड है वो सबका क्या हो जाएगा पॉजिटिव हो जाएगा, क्योंकि हर एक स्पोक रोटेट कर रहा है। ओ सॉरी, अभी क्या पढ़ा था हमने कि यहाँ सेंटर में आएगा पॉजिटिव और यहाँ आएगा नेगेटिव, ठीक है। अगर डायरेक्शन रिवर्स हो जाए तो इसका रिवर्स हो जाएगा।
ऐसे स्ट्रक्चर बनेगा। हर एक की वजह से पॉजिटिव कहाँ पे होगा? सेंटर पे। तो EMF induced in one spoke that is equal to half B omega R square. कि सपोज ये ओमेगा एंगुलर वेलोसिटी घूम रहा है तो ये फॉर्मूला होगा half B omega R square. तो बोलते हैं बताओ अगर यहाँ पे 12 स्पोक्स हो तो EMF कितनी होगी। तो बच्चे गलती करते हैं, इसको सीधा 12 से मल्टीप्लाई कर देते हैं, बट ऐसा नहीं होगा। क्यों नहीं होगा? देखो इसके लिए तुम्हें थर्ड चैप्टर का एक टॉपिक पता होना चाहिए, that is cells in parallel combination. अगर मैं EMF E के M सेल्स भी पैरेलल में कनेक्ट कर दूं तो भी जो मेरी इक्विवेलेंट EMF आती है वो कितनी आती है? E के इक्वल होती है। ठीक है, तो ये सारे भी किसमें जुड़े हुए हैं? पैरेलल में। कैसे देखो, एक एंड कॉमन सबका और एक एंड कॉमन सबका कहाँ पे? ये रिम के ऊपर। तो एक एंड यहाँ पे कॉमन आ गया सेंटर पे और एक एंड कहाँ कॉमन है? रिम पे। तो ये भी तो देखो कि इन सबके टर्मिनल्स भी तो कॉमन ही होते हैं। तो ये सारा जो कॉम्बिनेशन है स्पोक्स का, ये कौन सा कॉम्बिनेशन है? Parallel combination. तो जो नेट EMF इंड्यूस होगी that will be equal to EMF induced in one spoke. ध्यान रखना, तो इसको नंबर ऑफ स्पोक से मल्टीप्लाई नहीं कर देना, चाहे 10 हो चाहे 12 हो चाहे 16 हो। तो क्या रिजल्ट आया यहाँ से कि जो EMF इंड्यूस्ड हुई है इस व्हील में, EMF induced in wheel is independent of, CBSE में बड़ी बार क्वेश्चन आया है, ध्यान रखना, is independent of number of spokes of in the wheel, कि उस पर डिपेंड नहीं करती क्योंकि सबका कॉम्बिनेशन कैसा है? Parallel combination. क्लियर, समझ आ गया? तो इस पॉइंट को भी इंपॉर्टेंट पॉइंट नोट कर लेना। ठीक है, तो आंसर क्या होगा EMF का? Half B omega R square, B is the magnetic field, omega is the angular velocity and R is the length of the spoke. अब ये ध्यान रखना, ये फॉर्मूला तभी एप्लीकेबल है when magnetic field is perpendicular to plane of rotation, कि जब magnetic field है जो प्लेन ऑफ रोटेशन के परपेंडिकुलर है, कि इस प्लेन में रोटेट कर रही है और magnetic field इसके परपेंडिकुलर है। क्लियर? तो आज के लेक्चर के लिए बस इतना ही टॉपिक था हमारा। तो आज के लेक्चर में हमने डिस्कस क्या किया सिर्फ कि जब भी किसी, इससे पीछे लेक्चर में पढ़ा था हमने लीनियर मोशन रोड का, तो उसमें EMF कितनी आई थी? B into L into V. Condition length, magnetic field and velocity mutual perpendicular होनी चाहिए। तो आज के लेक्चर में पढ़ा हमने कि उसी कंडक्टर को अगर हम रोटेट करवाएं उसके एक पॉइंट के अबाउट, तो EMF का फॉर्मूला क्या आएगा? Half B omega L square, where L is the length of the rod. ये भी फॉर्मूला कब एप्लीकेबल है? जब magnetic field plane of rotation क्या हो? परपेंडिकुलर। ठीक है।